नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? सवाल जवाब का सिलसिला स्टार्ट करते हैं। कल हमने वीडियो में आपको बोला था दोस्तों कि कुछ सवाल अगर आपको पूछने हो तो आप आस्क सौरभ करके अपने सवाल लिख सकते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने सवाल पूछे, कुछ लोगों ने बहुत जनरल सवाल पूछे जैसे स्कैल्पिंग कैसे करें, ट्रेडिंग कैसे स्टार्ट करें। तो उन सब के लिए देखिए सवाल जवाब का सिलसिला का मतलब क्या है कि आप कुछ ऐसे करंट टॉपिक्स को उठाएं, कुछ ऐसी चीज़ों को उठाएं जिसके ऊपर आपको लगे कि हाँ दो चार पाँच मिनट पे इस पर डिस्कशन किया जा सकता है। जब आप मुझसे कोई स्ट्रेटजी पूछेंगे ना तो उसके लिए प्रॉपर वीडियो बनानी पड़ेगी। तो अगर आपके पास कुछ ऐसा चटपटा सवाल है तो ज़रूर कमेंट करें, क्योंकि कल हम एपिसोड टू इसी टाइम पर डिस्कस करेंगे। तो हो सकता है कि आपके दिमाग में कुछ ऐसे सवाल चल रहे हों जिनका जवाब आपके पास ना हो, तो पूछिएगा ज़रूर। हाँ, आपसे ये मैं कहता हूँ हैशटैग AskSaurabh करके सवाल लिख दीजिए। आज एपिसोड वन है, चलिए मसालेदार सवाल जो जो मुझे मिले उसको पूछते हैं, देखते हैं, और आपको अगर सीखने को कुछ मिले तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अब देखिए जो सबसे पहला हमारे पास सवाल आ रहा है दोस्तों, वो आ रहा है यहाँ पर अशरफ मंसूरी 8893 का। इन्होंने बोला है कि ब्रेकआउट फेक या रियल, एनी टिप। तो देखो इनका सवाल बड़ा सिंपल सा है, मैं आपको इसको समझाता हूं कि कैसे पता चलेगा कि ब्रेकआउट फेल है या रियल है। तो यहाँ पर दो पैरामीटर आपको समझना पड़ेगा। पहला पैरामीटर आपको समझना पड़ेगा कि आप इंडेक्स के अंदर ब्रेकआउट की बात कर रहे हैं या स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट की बात कर रहे हैं। अब देखो इंडेक्स जो होता है ये बहुत वोलाटाइल होता है। अब इसके पीछे का लॉजिक क्या है, क्योंकि इंडेक्स किसी एक स्टॉक को मिलाकर नहीं बनता है, इसमें पचासों या कह लो कि पचास प्लस स्टॉक्स अपना कंट्रीब्यूशन करते हैं। तो इंडेक्स के अंदर मैनिपुलेशन होना बहुत पॉसिबल है। मतलब आपको लगेगा कि यार ये काफ़ी अच्छा सपोर्ट जोन है, मार्केट इसके ऊपर गया, अब तो मुझे यहाँ पर कॉल साइड की एंट्री बना लेनी चाहिए, एंड then again दो मिनट बाद मार्केट आपका एसएल खा जाएगा। सो, अब इसको कैसे समझे, उसके लिए मैंने आपको एसएमसी कॉन्सेप्ट यानी स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट समझाया है कि दो चीज़ें आपको इंडेक्स को ट्रेड करते हुए समझ में आने पड़ेगी। अगर आप लोग को पसंद आएगा तो बोलना, मैं एसएमसी कॉन्सेप्ट आगे बताऊंगा। हर लोगों के अलग अलग एसएमसी कॉन्सेप्ट होता है, कॉन्सेप्ट होता है यानी स्मार्ट स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट। ऐसा कोई रूल नहीं है कि एक ही कॉन्सेप्ट को हम स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट कह सकते हैं। मैं जो यहाँ पर यूज करता हूँ, मैं यूज करता हूँ कर्व फिटिंग। ठीक है, कर्व फिटिंग क्या होता है, मुझे सिर्फ ये समझ में आता है कि मार्केट के अंदर अगर पीकनेस है और पीकनेस के बाद सेलिंग आ रही है तो मैं सिंपली यहाँ पर सिर्फ आरएसआई चेक करता हूँ, वॉल्यूम चेक करता हूँ और दूसरी चीज एक्सपेक्टेशन चेक करता हूँ। किसकी एक्सपेक्टेशंस, रिटेलर्स की एक्सपेक्टेशंस। और अगर मान लो कहीं एक्यूमुलेट हो रहा है मार्केट एंड then accumulation के बाद मार्केट ऊपर जाता है, नो एनी शार्प कट या कर्व, तो मैं इसको बोलता हूं बाइंग मार्केट। तो अगर आपको इस पे ओरिजिनल वीडियो चाहिए तो हम कभी इसके ऊपर आराम से बात करेंगे, लंबा टॉपिक है तो इसलिए आज कवर करना थोड़ा मुश्किल है। स्टॉक की बात करें तो स्टॉक के अंदर देखो फेज वाइज स्टॉक चलता है। जैसे जब मार्केट के अंदर पैसा जुटाया जाता है तो लोगों को एक जगह रोका जाता है। जैसे आपने अगर मान लो कोई स्टॉक लिख लिया मान लो तीस रुपए पे, या मान लो आपने कोई स्टॉक ले लिया चार सौ रुपए पे, तो बड़े प्लेयर क्या करते हैं ना, बड़े प्लेयर पहले आपको एक जगह रोकते हैं और ये रुकना आपका दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन हो जाए। रुकने के बाद वो थोड़ा आपको जंप देते हैं कि भैया तीस का बीस हो जाए, तीस का पचास हो जाए, तीस का चालीस हो जाए। उसके बाद फिर एक फेज आता है, देन उसके बाद जो ब्रेकआउट आता है या जो ब्रेकडाउन आता है उसके बेसिस पे स्टॉक ट्रेडिंग आप कर सकते हो। क्योंकि देखो किसी भी स्टॉक के अंदर ट्रेडिंग करने का सिंपल सा लॉजिक है कि आप स्टॉक के अंदर क्या करेंगे, या तो आप स्टॉक के अंदर कोई पेनी स्टॉक के अंदर आप काम कर रहे होंगे, ठीक है, या तो आप कोई मिड कैप स्टॉक के अंदर काम कर रहे होंगे, या तो कोई आप लार्ज कैप स्टॉक के अंदर काम कर रहे होंगे। तो जिन भी स्टॉक के अंदर काम कर रहे हो उसके अंदर क्या है कि या तो भैया वहां पर एक करेक्टिव वेव होगा, एक इंपल्सिव वेव होगा, या कोई पैटर्न बनेगा। तो ना तो मैं ये कह सकता हूं कि ब्रेकआउट फेल, फेक या रियल, कोई चीज इसमें आप ऐसा नहीं कह सकते हो कि हाँ ये सत्य है ये असत्य है। ब्रेकआउट काम भी करते हैं दोस्त, ब्रेकआउट नहीं भी काम करते हैं। जस्ट ये पूरा का पूरा स्टॉक मार्केट क्या होता है ना, यहाँ पर समझने वाली बात है कि आप एक दूसरे की बातों को कितना समझ पा रहे हो, आप मार्केट के बिहेवियर को कितना समझ पा रहे हो, आप कैंडल की साइकोलॉजी, आप ह्यूमन साइकोलॉजी, आप रिटेलर साइकोलॉजी, आप ऑपरेटर साइकोलॉजी कितने अच्छे तरीके से समझ पा रहे हो। तो अ, अशरफ भाई इसका कोई जवाब नहीं मैं आपको दे सकता हूं कि ब्रेकआउट ट्रेडिंग जो करते हैं लोग वो रियल होता है या फेक होता है, बट मैं हाँ ये कहूंगा मिक्स ऑफ बोथ। ठीक है, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है कि why is there gap up and gap down opening, क्या डिसाइड करता है अप एंड डाउन। बहुत अच्छा सवाल है सचिन अरोरा जी का, और मुझे लगता है बहुत सारे लोगों का एक सवाल होता होगा कि सौरभ भाई गैप अप और गैप डाउन कैसे होता है। तो देखिए दो चीजें आपको यहां पर समझनी पड़ेंगी। The first factor is global factor and the second factor is pending order और बल्क ऑर्डर। अब ये चीज समझने से पहले आपको इतिहास समझना पड़ेगा। देखिए पहले अगर आप एक चीज समझने की कोशिश करें, अगर मार्केट में मान लीजिए आपको मार्केट 9:15 पर डायरेक्ट खुल जाए तो 9:15 पे इतने सारे एक साथ ऑर्डर लगने लगेंगे, इतने बड़े-बड़े ऑर्डर एक साथ लगने लगेंगे कि हो सकता है कोई टर्मिनल उस पर्टिकुलर ऑर्डर को संभाल ही ना पाए। तो मार्केट के अंदर क्या हुआ, एक प्री सेटलमेंट या प्री मार्केट ओपनिंग सेशंस रख दिया गया। आप देखते होंगे साहब कि नौ बज के ज़ीरो ज़ीरो ए एम से नौ बज के सात ए एम तक आप कोई ट्रेडिंग नहीं कर पाते हैं, लेकिन इस समय मार्केट में आप देखते होंगे कि ट्रिगरिंग चलती रहती है, यानी निफ्टी आपको दिखाएगा 200 पॉइंट ओपन हो रहा है, फिर वो धीरे धीरे 150, 70, 50, 80 ऐसे आता है। तो इस पर्टिकुलर फेज में ही डिसाइड होता है कि मार्केट के अंदर गैप अप होगा या गैप डाउन होगा। ये कैसे समझ सकते हैं? सपोज करो कि मार्केट के अंदर सब कुछ अच्छा है, मार्केट के अंदर ग्लोबल फैक्टर अच्छे हैं, मार्केट के अंदर ग्लोबल क्यूज अच्छे हैं, कोई ऐसा रिजल्ट नहीं है, कोई बहुत प्रीवियस सेलिंग नहीं आई है, तो आप क्या करोगे, आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि जो ऑर्डर्स होंगे वो बाइंग ऑर्डर्स ज़्यादा पंच होंगे, बल्क ऑर्डर में बाइंग ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू सेलिंग। अब जब ऑर्डर्स बाइंग के पंच होंगे तो इसका मतलब है कि मार्केट जहां पर बंद हुआ था उसके ऊपर खुलेगा। अब मान लो कि आपका मार्केट भी बहुत अच्छा है, ग्लोबल मार्केट बहुत अच्छा है, लेकिन सुबह छह बजे ही जापान के अंदर कुछ ऐसा होता, वार हो गया, तो फटाफट क्या होगा कि मार्केट पूरा का पूरा नियंत्रण खो देगा। जो भी पेंडिंग ऑर्डर्स, बल्क ऑर्डर्स हैं, they will go in the sell side. अब जितने भी सेल साइड है सारे स्टॉक, मान लो मैं निफ्टी फिफ्टी की बात करूं तो मान लो 50 में से 45 कंपनियों के ऊपर बोली लगाए कि भैया हम इसको सेल करेंगे, तो वो नीचे खुल गया। तो गैप अप और गैप डाउन के अंदर कोई एक फैक्टर इन्वॉल्व नहीं है कि मैं ये बोल दूं तो ये सही है, मल्टीपल फैक्टर्स इन्वॉल्व है। Bulk order, previous F I S D I S की कितनी बाइंग हुई है, सेकेंडली क्या बहुत ज़्यादा निगेटिव कोई न्यूज है, क्या बहुत ज़्यादा कोई पॉजिटिव न्यूज है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ ग्लोबल पैरामीटर ही हेल्प करता है मार्केट को गैप अप गैप डाउन होने का। चुनाव एक राइट एग्जांपल है जो अभी तीन स्टेट में आपने देखा होगा, 180 प्लस शायद 280 पॉइंट निफ्टी ओपन हुआ था, 500 पॉइंट बैंक निफ्टी गैप ओपन हुआ था। उस समय बहुत अच्छे डोमेस्टिक क्लू, इंटरनेशनल क्लूज या ग्लोबल क्लूज बहुत अच्छे नहीं थे, फिर भी ये मार्केट का एक तरीका है इस तरीके से परफॉर्म करने का, मार्केट का एक तरीका है, इस तरीके से मार्केट चलता है। तो ये रहा भाई सचिन अरोरा जी का सवाल, बहुत अच्छा सवाल था आपका। उसके बाद हमारे पास है प्रशांत पी डॉट द्विवेदी जी हैं, इनका सवाल है कि सौरभ मैं सिर्फ पाँच हजार रुपये पर डे कमाना चाहता हूं, तो प्लीज़ एक सिंपल एंड क्लियर स्ट्रेटजी बताइए, बताइएगा ज़रूर प्लीज़। अब देखिए प्रशांत जी, सबसे पहले ट्रेडिंग में एक आम आदमी बर्बाद क्यों होता है, आपके सवाल से जवाब देता हूं, ठीक है। जब भी हम ट्रेडिंग की बात करते हैं या हम Investing की बात करते हैं तो लोग यहाँ पर ये सोचते हैं कि ये ऐसा कुआं है जहां पर हम अगर घुस गए तो हम डेली का दो हज़ार रुपये या डेली का हम पाँच हज़ार रुपये कमाना शुरू कर देंगे, और यहीं पर लोगों की आ जाती है बैड एक्सपेक्टेशंस। द्विवेदी साहब, मैं ये बात बिल्कुल मानता हूं और हर कोई कमाना चाहता है स्टॉक मार्केट से, हर कोई चाहता है, लेकिन एक बात समझिए कि अगर आप पाँच पाँच हज़ार पर डे यहाँ से कमाने लगे, ठीक है, आपने बोला कि मुझे पाँच हज़ार पर डे कमाना है, मैं बता तो रहा हूँ आप विद इन बीस साल पच्चीस साल में अंबानी को भी पीछे छोड़ देंगे।
तो जो भी इस पर्टिकुलर चीज में आया है, अपने आप को मार्केट से बड़ा समझा है और ऐसी स्ट्रेटजी के पीछे भागा है जिसमें 5000 रुपये, दस हजार रुपये, बीस हजार रुपये पर डे बनने की कमिटमेंट की जाती है, वो फॉल्स होते हैं। अगर वो कमिटमेंट है, अगर वो कोई स्ट्रेटजी है, अगर 5000 रुपये पर डे मेरे पास कमाने की कोई स्ट्रेटजी होती ना, तो मैं ना यूट्यूब पर खड़ा होता, ना कोर्स बेचता, ना कुछ करता। मैं सिंपल 10-20 अकाउंट में डेली पचपन हजार रुपये का काम करता, 1 लाख रुपए पर डे कमाता। आपका सवाल ये होना चाहिए कि 30 डेज के अंदर सौरभ भाई 30 दिन में हम परसेंटेज ऑफ आरओआई कितना कमा सकते हैं, तब मैं आपकी हेल्प कर सकता था। और स्ट्रेटजी से पैसा नहीं कमाया जाता सर। पैसा कमाने के लिए आपको डिसिप्लिन प्लस लर्निंग मिलानी है। जब डिसिप्लिन और लर्निंग आप दोनों मिला लेंगे ना, आपके सामने खुद एक नया जन्म लेगा जिसको आप स्ट्रेटजी कहते हैं। मैं आपको स्ट्रेटजी बता दूं, ऐसे तो भतेरों स्ट्रेटजी यूट्यूब पर पड़े हुए हैं, किसी का ब्रह्मास्त्र है, किसी का स्नाइपर है, किसी का गोली बारूद है, किसी का बुर्ज खलीफा है, और तमाम तरीके की स्ट्रेटजी है, किसी का गोला बारूद है, किसी का पता नहीं क्या क्या नाम रहता है ना, देखियो ना क्या क्या नाम रहता है, हाँ, लाइन अप स्ट्रेटजी और पेड़ उखाड़ो स्ट्रेटजी, हाँ, हिला दो स्ट्रेटजी, <laughs> बहुत नाम है। तो क्या कीजिएगा आप, सिर्फ ये चीज़ समझिए कि अगर स्टॉक मार्केट इतना ही बड़ा होता ना, अगर सबका पैसा रोज बनता ना, तो भैया आज का गेम अलग रहता। रेदर क्या नाम है आपका, प्रशांत सर, मैं आपको एक छोटा सा एडवाइस दूं कि देखिए, पहली बात तो चाहे आप ट्रेडिंग करें, चाहे आप Investing करें, चाहे आप स्विंग ट्रेडिंग करें, चाहे आप फ्यूचर ट्रेडिंग करें, आप अपने आप से ये चीज़ पूछिए कि भाई पहले तो मेरे को मार्केट में एक्स अमाउंट के साथ आना है और एक्स अमाउंट से मुझे कुछ एक्स परसेंटेज बनाना है, एक्स प्लस परसेंटेज, वो 1% हो, 2% हो, 3% हो। एक चीज, जब भी आप लोग को बड़े-बड़े रिटर्न के वादे किए जाएं और आप जब भी बड़े-बड़े रिटर्न देखो तो एक चीज समझ लो कि भारत के जो बैंक हैं वो साल के 7 से 9% का इंटरेस्ट देते हैं, और अगर आप एक साल में अपने कैपिटल का आप 20% भी ट्रेडिंग से या Investing से बना रहे हो तो आप किसी राजा से कम नहीं हो। अगर आप 1 लाख रुपए मार्केट में ला रहे हो और साल के अंत में आप जाते जाते 1,20,000 रुपये बना ले रहे हो, मैं क्या बोल रहा हूँ ध्यान समझिएगा, आप 1 लाख ला के अगर साल के एंड में 1,20,000 बना ले रहे हो तो भी एक बैंक से ज्यादा आप रिटर्न कमा रहे हो। और 20% तो एक स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट प्लान में बता रहा हूं, जो सेलर्स होते हैं वो महीने का 20%, 10%, 5% पे खुश रहते हैं। ऑप्शन बायर होते हैं जो 25-30% महीने का निकालते हैं। बट मेरे कहने का मोटा मोटा मतलब यह है कि आप सिर्फ ये समझो कि अगर बैंक सात से नौ परसेंट आपको एक साल में देता है और आप बीस परसेंट एक साल में वेदर Investing ट्रेडिंग निकाल रहे हो, it's a good number, it's a good number. निकालने के लिए तो एक लाख का एक दिन भी बनता है इस ट्रेडिंग में, इस ऑप्शन ट्रेडिंग में एक लाख का पचास लाख भी बनता है। लेकिन हम एक दिन की बात नहीं करते हैं ना सर, हम बात करते हैं, मैं आपको बता दूं पाँच हजार आप कल तो कमा लोगे, पाँच हजार हो सकता है दस दिन आप पच पच हजार रुपये कमाओ, लेकिन जब आपका ये दोनों नहीं रहेगा तो एक ही दिन में आपका जो कमाए हो वो भी और जो प्रिंसिपल अमाउंट आपने मार्केट में लगा वो भी सूद समेत मार्केट आपसे वापस ले लेगा। So I am requesting to all of my subscriber at IITian Trader family that do not try to search this kind of strategy. Rather than search कि सौरभ भाई मैं ट्रेडिंग कर रहा हूँ, मैंने पचास हज़ार कैपिटल डिप्लॉय किए हैं, मेरे को कुछ दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये, चार हज़ार रुपये बन रहे हैं, कभी लॉस हो रहा है, कभी प्रॉफिट हो रहा है, कभी लॉस हो रहा है, कभी प्रॉफिट हो रहा है, बट ओवरऑल इन मंथ मैंने पचास हज़ार लगाया था, उसका मैंने पाँच हज़ार दस हज़ार कमाया है, that's a good R O I, ठीक है। सो इस पर जाइए, ये चीज़ बकवास है सर, इस पर मत जाइए क्योंकि ये एक दिन मजा देगा, दस दिन बाद आप बर्बाद हो जाएंगे। उसके बाद है प्रकाश सर का सवाल। प्रकाश सर पूछते हैं कि स्टॉक ट्रेडिंग का बताना, मार्केट ओपन होते ही कैसे स्टॉक पिकअप करें, उसका एनालिसिस कैसे करें। सो अगेन प्रशांत सर, ये एक लंबा टॉपिक है। देखिए सबसे पहले मैं एक रूपरेखा आपको समझा देता हूं, ये आपको काफ़ी मदद करेगा। आप में से सबसे पहले जितने लोग हैं वो लोग हीट मैप यूज करना शुरू कर दें। हीट मैप ट्रेडिंग व्यू का एक फ्री वर्जन है जहां पर आपको एक रुपया भी नहीं देना है। हीट मैप में आप नौ बज के सात या नौ बज के आठ मिनट पर ये देख सकते हैं कि कौन सा सेक्टर जो है वो आज पॉजिटिव खुल रहा है और कौन सा सेक्टर आज निगेटिव खुल रहा है। जब आपने सेक्टर चूज कर लिया तो सेक्टर के अंदर जाइए, सेक्टर चूज आपने कर लिया, अब उस सेक्टर के अंदर स्टॉक देखिए, हो सकता है दस स्टॉक हो, पांच स्टॉक है। उसके बाद आप क्या करिए, आप अपनी स्टडी लगाइए, आप पैटर्न यूज करिए। आपने पांच, आपने से पहला काम क्या, हीट मैप देखा, दूसरा काम क्या, सेक्टर चूज किया, सेक्टर में से चार पांच स्टॉक चूज किए, स्टॉक के अंदर क्या है, या तो पैटर्न लगाइए, या तो चार्ट कैंडल्स देखिए, या तो एक्यूमुलेशन या डिस्ट्रीब्यूशन फेज देखिए, या तो अगर आपके पास कोई इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग हो, इंडिकेटर बेस्ड। तो कहने का मतलब है कि स्टेप काफी सिंपल है और उसी स्टेप को फॉलो करते हुए आप पांच में से दो स्टॉक निकालें। दो स्टॉक में आपको लगा कि हाँ यार यहाँ से ब्रेकआउट आएगा, ब्रेकडाउन आएगा, तो मैं कॉल या पुट या इसको खरीदूंगा for swing trading, and then आप अपने रिस्क और रिवार्ड के साथ इसको मैनेज करिए, है ना। तो कई सारी चीज़ें हैं। अब जैसे मैं आपको ये पढ़ा दिया, आप कहीं और जाओगे तो कोई आपको मूविंग इंडिकेटर्स बताएगा, कोई आपको स्क्रीनर बताएगा, कोई आपको चार्टिंग बताएगा, कोई आपको ये बताएगा, कोई आपको ओपन इंटरेस्ट बताएगा। तो there is a multiple ways. आपको समझना है कि पहले मैं सीखूं छोटी चीजें, फिर मैं जाऊं बड़ी चीजों पर। जैसे अब मैं ये बता दिया, पहले एक दो दिन इस पे काम करिए, फिर जब आपको समझ में आए फिर थोड़ा ऑर्डर ब्लॉक पे जाइए, फिर ऑर्डर ब्लॉक समझ में आए फिर ओपन इंटरेस्ट पे जाइए, फिर ओपन इंटरेस्ट समझ में आए देन आगे बढ़िए।
सो, एक तरीका होता है किसी भी चीज़ का। अब एल के जी वाला सीधे कहे कि मैं क्लास टेंथ में जाऊंगा तो वो तरीका सही नहीं है। और आज के समय में लोग यही कर रहे हैं, लोगों को बेसिक नॉलेज बताइए तो वो ख़राब है, कॉम्प्लिकेटेड नॉलेज बताइए तो वो अच्छा है। तो उस पर्टिकुलर चीज़ पे अभी आपको नहीं जाना है, धीरे धीरे स्टार्ट करिए, समय बहुत है, धीरे धीरे समझ में आएगा आपको। इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाई है, आप देखना चाहते हो तो आ, मैं डाल दूंगा कमेंट सेक्शन में। Okay, so this is the question which I am waiting. बहुत अच्छा सवाल इन्होंने पूछा है एंड ये ही चटपटे सवाल होते हैं। इसमें हम ना पूरे इंडिया की ग्रोथ को डिस्कस करते हैं। सो, मानसी आ, मानसी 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 मार सिंह मल्होत्रा, अच्छा <laughs> गजब का कॉम्प्लिकेटेड नाम है, मानसी मार सिंह मल्होत्रा डॉट फोर्टीन ने पूछा है, डॉट है, चौदह घंटे पहले पूछा है। ओके, इनका सवाल है Saurabh sir, will India current debt affects market और it's just a news. So ये न्यूज की बात को थोड़ा सा मैं इलेबोरेट कर दे रहा हूं। आईएमएफ ने एक नया पब्लिकेशन किया था 22 तारीख को शायद, अगर आप लोग देखे होंगे। उन्होंने ये बोला था कि 2027-28 तक आते आते ऐसा हो जाएगा कि इंडिया का जो डेट है, ठीक है, वो इसके जीडीपी को श्रिंक कर जाएगा, यानी जीडीसी जीडीपी से ऊपर भाग जाएगा। अब इसको थोड़ा अच्छी तरीके से समझते हैं, इसको ऐसे समझो, अगर सरल भाषा में समझना है, आपने लोन लेना है, ठीक है, आप गए और कहे पापा से कि पापा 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 मुझे लोन लेना है। पापा पूछे कि बेटा किस लिए लोन लोगे, तो आपने दो आदमी हैं, एक ने बोला कि पापा मुझे तो पढ़ने के लिए लोन चाहिए, मुझे कॉलेज अब्रॉड जाना है, और एक बोला कि मुझे आईफोन लेने के लिए लोन चाहिए। अब बताओ पापा किसको मारेंगे, किसको लोन का पैसा देंगे। डेफिनेटली ये बात है कि जब कोई ऐसे प्रॉस्पेक्टस में पैसा लगाया जाए जिसका ग्रोथ अल्टीमेटली हमें समझ में आए, दैट्स अ गुड डेट, उसमें पैसा लेना या देना अच्छा है। एंड अगर आप कोई फिजूल खर्ची कर रहे हो, उसमें अगर आपका पैसा जा रहा है तो ये खराब है। तो अब आईएमएफ ने जो निकाला है अपना रिपोर्ट, उसके अंदर जो सबसे पहली चीज़ है कि अगर हम जीडीपी के ऊपर इंडिया का डेट देखें तो इंडिया का डेट बढ़ते जा रहा है, लेकिन इंडिया की जीडीपी भी बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर केसेस को देखा जाए तो अभी भी डेट यहाँ पर है, जीडीपी यहाँ पर है, तो हम ये बोल सकते हैं कि जीडीपी वाइज डेट बहुत बड़ा इश्यू क्रिएट नहीं करेगा मार्केट को। लेकिन अब हम खर्चों की बात करें तो डोमेस्टिक खर्चे इंडिया के पास ज़्यादा हैं। डोमेस्टिक के अंदर जैसे हमने आईफोन को कंपेयर किया ना, उसी तरीके से बात किया जाता है कि ऐसे कोई खास प्रोजेक्ट नहीं है इंडिया को जो लीडिंग बनाए। तो एक चीज़ तो ये बोली जा सकती है कि जो पैसा बनाना है वो 2024, 25, 26 तक बना लीजिए, क्योंकि सच में एक बहुत बड़ा करेक्शन मार्केट, इंडियन मार्केट के अंदर पेंडिंग है। वो जो बबल अभी लार्ज स्मॉल कैप का या पेनी स्टॉक का या आईपीओ का बन रहा है, तो ये बबल जब बर्स्ट होते हैं ना तो बड़े हर्ट करते हैं।
ठीक है। तो ये रिपोर्ट कोई नॉर्मल रिपोर्ट नहीं है। बाकी अगर आप बजट एलोकेशंस भी देखोगे तो उससे ज़्यादा इंडिया ने डेट लिया है। अगर धीरे धीरे देखिए चीज़ें सही होंगी तो कोई बहुत बड़ा इफेक्ट मार्केट में पड़ेगा नहीं, बट ये सारे इफेक्ट दोस्तों एक दिन में नहीं पड़ते हैं, तो इससे घबराना नहीं है कि नहीं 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 मैं तो यार इन्वेस्ट नहीं करूंगा। अरे समझ लो कि अभी आप 2024 में भर भर के पैसा कमाओगे, उसकी पूरी आशा और उम्मीद है। ठीक है, आगे चलते हैं। आज को हम निफ्टी के अंदर 25 से 30 पॉइंट कैसे निकाले भैया? <laughs> और क्या मैं बताऊं इसमें 25 कौन नहीं इसको सवाल 25 से 30 पॉइंट कैसे निकाले, ट्रेडिंग करके निकालो, है ना, ट्रेडिंग करके निकालो 25 से 30 पॉइंट। तुम एक काम करो, ऐसा करो कि चार्ट जो है उस चार्ट को पकड़ के उससे 30 पॉइंट खींच लो, है ना, पकड़ के 30 पॉइंट खींच लो। सिंपल सा यार सवाल है, सिंपल सा जवाब है। एक प्रॉपर लेवल रखो, लेवल के ऊपर इस टारगेट, उसके नीचे एसएल, 30 पॉइंट का एसएल, 25-30 पॉइंट का प्रॉफिट, खत्म बात। इसमें क्यों स्ट्रेटजी थोड़ी है। Sir EV portfolio is good for long term. देखो मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं, लेकिन आपने एक ब्रॉडर मार्केट पे पूछा है तो मैं यहां पर आपको एक सिंपल सा समझा देता हूं। देखो ईवी पोर्टफोलियो एक दो साल का गेम नहीं है, ठीक है। अगर आपको ईवी पोर्टफोलियो बनाना है, मैं कोई स्टॉक रिकमेंड नहीं कर सकता, सॉरी फॉर that, तो आपको ये चीज़ समझना पड़ेगा कि you need to be very cautious कि भैया मेरे को कम से कम पाँच से दस साल का मौका है तो ही मैं ईवी स्टॉक में घुसूं। ऐसा नहीं है कि आपने आज पैसा लगाया और दो साल में या एक साल में आपको डबल ट्रिपल होने की अपॉर्चुनिटी मिली। तो जैसे अभी सूर्या का बल्ब आपने उन्होंने देखा हो, कितने लोगों ने देखा होगा सूर्या का जो दस रुपये वाला बल्ब आता है फिलामेंट वाला, उसको जाते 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 दस पंद्रह साल लग गया, तब सी एफ एल आए, एल ई डीज आई। तो वही सेम हाल ईवी और सोलर के साथ भी है। ईवी और सोलर के जितने भी स्टॉक हैं वो आज नहीं चलेंगे, क्योंकि अभी उनके प्रोडक्शंस, अभी उनके मैन्युफैक्चरिंग्स, अभी उनका जो इंस्टॉलमेंट्स है, अभी उसकी जो अडॉप्शन एडाप्टेशन है जो मार्केट के अंदर, जो लोगों के अंदर उसको यूज करने की जो सस्टेनेबिलिटी है, जो तरीके हैं, वो अभी अडॉप्ट होने में कम से कम आज से चार पाँच साल लगेगा। सो अच्छी चीज़ है, आप इसमें बड़े टर्म्स के लिए ग्रो, ग्रोथ के लिए देख सकते हैं। How to manage psychology. देखो साइकोलॉजी हर इंसान की अलग अलग होती है। मैं बस एक लाइन में इसका जवाब दूंगा और वो लाइन बहुत अच्छी है, अपनी औकात से ज़्यादा, ठीक है, हो सकता है कई लोगों को ये हर्ट करे, अपनी औकात से ज़्यादा कभी लॉस मत होने दो, बस खत्म साइकोलॉजी। इसके ऊपर कोई ज्ञान देने का कोई मैटर नहीं है। सपोज करो मैं ऐसा व्यक्ति हूं जो एक लाख एक महीने में कमा रहा हूं, मैं स्टॉक मार्केट में आज एक हजार लॉस कर दिया, और एक बंदा और है जो स्टॉक मार्केट में दस हजार लॉस कर दिया, एक दिन की बात कर रहा हूं। फिर मैं अगले दिन क्या किया, पांच सौ रुपये कमा लिया, और अगले दिन ये क्या किया, पांच हजार कमा लिया। इसके और इसके में साइकोलॉजी अपने आप डिफर हो जाएगी। अगले दिन ये खुश रहेगा, ये दुखी रहेगा, क्योंकि इसने अपने औकात से ज़्यादा टेन परसेंट के आसपास का रिस्क ले लिया अपनी सैलरी से। सो, जब आप अपनी औकात के अंदर लॉस करेंगे, हो सकता है कि आपको ये औकात वाली सब थोड़ी सी टफ लग रही हो सुनने में, बट दिस इज रियलिटी, ठीक है। इससे ज़्यादा साइकोलॉजी के ऊपर कोई ज्ञान नहीं दे सकता। साइकोलॉजी क्या है? साइकोलॉजी एक माइंड बैलेंस है। अगर आपके पास पांच करोड़ रुपए है, पचास हजार आपका लॉस हो गया, गिर गया, आपको हर्ट होगा? नहीं होगा। आप सोचोगे भी नहीं है यार पांच करोड़ था, पचास हजार कोई ले गया, चोरी हो गया, कोई बात नहीं। आपके पास पांच लाख रुपए है और ढाई लाख रुपए या दो लाख रुपए आपसे कोई ले ले, या पांच करोड़ है, दो करोड़ आपका गायब हो जाए, तिलमिला जाओगे। दैट्स कॉल्ड साइकोलॉजी. खत्म। बताना कैसा लगा साइकोलॉजी। ओके, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। सर मैं ये जानना चाहता हूँ कैंडल्स को बनाने में किस किस का रोल होता है और कितना। तो देखो, कैंडल्स कोई भी बनती है तो सिंपल बायर और सेलर का ही रोल होता है। उस बायर और सेलर में कई कैटेगरीज के लोग होते हैं, जैसे कौन बाई कर रहा है, या तो रिटेलर बाई करते हैं, या तो एच एन आईज बाई करते हैं, या तो एफ I S by करते हैं, या तो डी I S by करते हैं, या तो इंडिविजुअल बाई करते हैं, या तो प्रमोटर्स बाई करते हैं। Same goes for selling side, ठीक है। तो कोई भी कैंडल जब बनता है दोस्तों तो उसके पीछे कई लोगों का हाथ है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक बंदा चाहे तो एक बंदा भी बना दे, अगर वही उस मार्केट में उस पर्टिकुलर स्क्रिप्ट के पीछे पड़ा हुआ है, जैसे पेनी स्टॉक्स हैं दो चार रुपए वाले, आप करके देखिए आप ही बना देंगे। क्या मार्केट का प्रॉफिट लॉस से कैंडल बनती है? नहीं। या ऑपरेटर के खरीदने बेचने से बनती है? ये भी नहीं। केवल ऑपरेटर कैंडल्स नहीं बनाते हैं। हाँ, ऑपरेटर्स क्या काम करते हैं, जैसे मान लो कि यहाँ पर इस तरीके से मार्केट ऊपर जा रहा है, दिखा रहा हूं मैं आपको, जैसे ये मार्केट मान लो ऊपर जा रहा है ना, अब इसके पीछे जो कैंडल बनी है, सपोज करो इसके अंदर रिटेलर फंसे हुए, रिटेलर को लग रहा है कि नहीं यार मार्केट ऊपर जा रहा है, हम भी घुसते हैं, हम भी घुसते हैं। देन अगेन क्या करेगा, ऑपरेटर आएगा, इसमें सेलिंग करने लगेगा। तो सेलिंग करने से क्या होगा, एक रेड कैंडल बनी, थोड़ी सी बाइंग और रिटेलर करेगा, फिर उसने रेड कैंडल बनाई, फिर रेड कैंडल बनाई। अब आपका जो मोटिवेशन था वो टूटा और आपके फटाफट एसएल आप यहाँ लगाए, यहाँ लगाए, एसएल हिट होने लगेगा। तो ये कहना गलत है कि अकेले ऑपरेटर बनाता है, ये कहना भी गलत है अकेले रिटेलर्स बनाता है, दोनों का सम्मिलित योगदान होता है। अब जो ज्यादा पैसा झोंकेगा उसके डायरेक्शन मार्केट जाएगा। मैं ऑपरेटर हूं, मेरे पास एक हजार करोड़ रुपए है, आप रिटेलर आपके पास पांच करोड़ है, लेकिन आप किसी को पांच करोड़ पूरा लगा रहे हो, मेरा मन नहीं कर, मैं कर नहीं यार मैं पच्चीस ही लाख लगाऊंगा, तो आप ऑपरेटर हो गए, मैं रिटेलर हो गया। अच्छा, या हम जैसे रिटेलर्स खरीदने बेचने से बनती है सबके, ये मल्टीपल क्वेश्चन सही है आपके। और ये वॉल्यूम बनता है तो एकाएक क्या मतलब सिर्फ रिटेलर्स का वॉल्यूम होता है या ऑपरेटर का वॉल्यूम पैसे से बनता है लोग से, जैसे कि एक लाख वॉल्यूम है तो इसका क्या मतलब है? मैंने बताया सर आपको ना, कि हमेशा गेम क्या होता है, गेम होता है एक दूसरे को हराने का। तो मान लो कि कोई ऐसी रैली चल रही है जिसके अंदर ऑपरेटर को लग रहा है कि यार बस अब तो प्रॉफिट बुक करने का समय आ गया, तो धड़ाम से प्रॉफिट बुक करेंगे। सारा गेम बड़े पैसों का है, जिसके पास ज्यादा पैसा है वो मार्केट को जीतेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक है, तो बस सिंपल सा है, किसी एक के कहने या चाहने से नहीं बनता। तो थैंक यू ऑल। ये रहा आज का पहला एपिसोड। मुझे लगता है कि मैंने कई सारे सवालों का अच्छा जवाब दिया होगा और आपको मज़ा आया होगा। सेकंड एपिसोड के लिए आप चैनल पे प्लीज़ मैं पूछूंगा कि आप आस्क सौरभ करके सवाल लिखें और अगले यानी कल वाले वीडियो में मैं आपको सवाल का जवाब दूंगा। तब तक के लिए एंजॉय करते रहिए। टेलीग्राम पे नहीं है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए और ट्रेडिंग करने के लिए अगर आपको कोई अच्छे प्लेटफॉर्म की ज़रूरत है तो धन का लिंक नीचे अवेलेबल है, आप जाइए, अकाउंट ओपन करिए, फर्स्ट ट्रेड करिए और एंजॉय करिए। Thank you, have a great day. जय श्री राम।